तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। आशा करता हूँ सब जहाँ भी हो गाइस बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो गए। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताने वाला हूँ। तो इसके लिए हम अपने इंस्टाग्राम के अंदर इस तरीके से चले जाते हैं गाइस। इस तरीके से ओपन कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे सामने एक reel दिख रही है मुझको। अगर मैं जो है शेयर बटन के ऑप्शन के ऊपर इस तरीके से क्लिक करूँ और इस reel को अगर मैं जो है कि अपने स्टोरी पर इस तरीके से गाइस अगर लगाना चाहूँ तो यहाँ पर आप गाइस देख सकते हो ये इस तरीके से जो reel है, जब ये स्टोरी हम लगाने लगेंगे तो यहाँ पर ऊपर साइड में reel का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा और नीचे के साइड में उस यूज़र आईडी का नेम आपको नीचे के साइड में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस चीज़ को आप किस तरीके से अपने जो है Instagram story लगाने से पहले किस तरीके से आप इस चीज़ को हटा सकते हो, रिमूव कर सकते हो। तो गाइस इसके बारे में आपको कुछ बताऊं इससे पहले अगर मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस, ताकि इस तरीके की इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। तो गाइस अगर आप इस चीज़ को अगर हटाना चाहते हो, डिलीट करना चाहते हो, तो गाइस अब मैं वो चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ। बट गाइस इससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को जो है आप स्किप ज़रा सा भी नहीं करिएगा और मेरी बातों को जो है बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनिएगा और यहाँ पर जल्दीबाजी बिल्कुल भी आप नहीं करिएगा। तो अगर आपको जो है reel का अगर जो है आइकन अगर हटाना है और यूज़र नेम अगर हटाना है तो इसके लिए गाइस आपको जो है यहाँ पे कैप्शंस का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो भी कुछ अगर आप लिखना चाहते हो कुछ भी आपको यहाँ पर छोटा सा लिख लेना है। लिखने के बाद आपको इसको डन कर देना है। डन कर देने के बाद गाइस अब यहाँ पर आप क्या करना है, इस जो है जो चीज़ आप लिखे होगे उसके ऊपर आपको इस तरीके से जो है क्लिक करना है, इस तरीके से टैप करना है। और टैप करने के बाद गाइस नीचे के साइड में आपको डिलीट का ऑप्शन दिख रहा होगा। ये जो चीज़ आप इसको इस तरीके से आप लिखे हो, इस चीज़ को आपको जो है डिलीट वाले ऑप्शन के बिल्कुल पास लेकर के जाना है। और गाइस जब आप इसको इस तरीके से इसके पास लेकर के चले जाओगे तो गाइस जैसे ही इस चीज़ को आप डिलीट के ऑप्शन के अंदर लेकर के जाओगे, इसके अंदर लेके जाने के बाद जैसे ही आप इस चीज़ को जो है डिलीट के ऑप्शन के अंदर छोड़ोगे, आपको तुरंत जो है इसके तुरंत कुछ ही सेकंड के अंदर अंदर फिर से इसी जो है डिलीट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। जो कि गाइस ये डिलीट वाला जो ये आइकन है इसी के ऊपर तुरंत आपको क्लिक करना होगा। ये जो आपने ये लिखा है इसको इस तरीके से अंदर डालने के बाद तुरंत डिलीट वाले ऑप्शन के अंदर क्लिक करना है, तभी जो है ये चीज़ हटेगी। तो हम इस तरीके से इसको लिख लिए हैं, इस तरीके से डिलीट वाले ऑप्शन के अंदर जो है हम इसको ले जाएंगे और तुरंत जो है डिलीट वाले ऑप्शन के ऊपर हमें क्लिक करना है। तो गाइस हम इस तरीके से इसके ऊपर छोड़ने जा रहे हैं और फिर से जो है हम तुरंत डिलीट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेंगे। तो गाइस आप देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से कुछ ही सेकंड के अंदर अंदर reel का और यूज़र नेम का ये जो सिंबल है, जो ये आइकन है, हट जाएगा और कुछ इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। सो I hope guys आपकी ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ में आएगी। जरूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस, ताकि इस तरीके की इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। और गाइस इस तरीके से सिंबल हटाने के बाद अब आप चाहो तो इस चीज़ को अपने स्टोरी पर लगा सकते हो और किसी से भी आप इसको शेयर कर सकते हो।